हेलो बच्चों, आ, बड़ा खुशी का माहौल बना हुआ है क्योंकि अनअकैडमी ने इस साल जेई रैंक वन प्रोड्यूस की है। तो बहुत सारे बच्चों का कॉल आना शुरू हुआ कि सर हमको भी कोटा एसआरजी प्रोग्राम ज्वाइन करना है जिस प्रोग्राम से वन रैंक आपने प्रोड्यूस की है, या हमारी पूरी टीम ने मिलकर के जो ये वन रैंक प्रोड्यूस की है। इस इंक्वायरी इस, ये इंक्वायरी इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि मेरा दिमाग में आया कि क्यों ना दो काम किए जाए। पहली बात तो थोड़ा डिटेल में बच्चों को समझाया जाए कि आखिरकार ये एसआरजी प्रोग्राम होता क्या है। दूसरी बात, हम लोग आपको एसआरजी प्रोग्राम में कैसे एंट्री दे सकते हैं, मतलब अब क्या अभी भी मौका है इस एसआरजी प्रोग्राम में आने का। तो इन दोनों चीजों को समझने के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूं बच्चों। तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म एसआरजी का मतलब है special rankers group. SRG batch उन बच्चों के लिए बनाया गया है जो वाकई में चाहते हैं अपने आप को टॉप हंड्रेड में देखना, जो चाहते हैं टॉप ट्वेंटी में देखना, या यूं कहें कि जो वन लाना चाहते हैं और वन आ भी चुकी है, इसलिए हमारे पास इस बात का प्रूफ भी है कि हमारा एसआरजी प्रोग्राम वर्क कर रहा है। ठीक है ना भाई। तो ये है मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन आपके सामने। मैं अनअकैडमी में नेशनल एसआरजी हेड हूं, एकेडमिक हेड हूं और एचओडी फिजिक्स भी हूं कोटा सेंटर का। तो बच्चों ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है। थोड़ा सा और आप लोग अगर नहीं जानते तो बता देता हूं, मैं पिछले 20 से 21 साल से इस फील्ड में हूं और करीब पिछले 10 सालों से कॉन्टिन्यूअसली टॉपर्स पर काम कर रहा हूं। मल्टीपल रैंक्स मैंने टॉप 20, टॉप 10 में निकाली हैं और मैंने ए I R one भी प्रोड्यूस किया है, जैसा कि अभी का अभी थोड़े दिन पहले ही। अब आगे बढ़ते हैं, what is SRG. आखिरकार एसआरजी है क्या, पहले इसको फोकस करेंगे और फिर हम फोकस करेंगे दूसरे वाले पार्ट पे कि आप इसमें एडमिशन कैसे ले सकते हैं। ठीक है, तो ये बनाया गया यही सोचने के लिए है क्या, क्योंकि हमारे पास जो क्वेरीज आ रही है ना वो इसी तरीके की आ रही है, सर ये है क्या, ये तो बता दो। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज, आप अगर यहां देखेंगे तो मैंने कुछ फोटो भी डाली है, इसको बैक करिएगा प्लीज। यहां पर mentored by HODs special rankers group, ये फोटो मैंने इसलिए डाली है ताकि आपको एक चीज समझ में आ जाए कि आखिरकार एसआरजी में बच्चे जब पढ़ रहे हैं क्यों ना उनकी फोटो डाल दे ताकि आपको ये दिखा सकें कि हमारे एसआरजी ग्रुप के बच्चे हैं। आ, ये क्लासरूम की फोटो है और ये फोटो जो है ना हॉस्टल में जहां बच्चे रह रहे हैं ना, वहां हमारे मैथ्स के एचओडी और केमिस्ट्री के एचओडी गए हैं, बच्चों से मिल के आए हैं और पूछ के आए हैं भाई खाना वाना ठीक चल रहा है, पढ़ाई कैसी चल रही है। संडे के एक दिन इन्होंने ये सोचा कि क्यों ना बच्चे के बच्चों के साथ ही पूरा संडे गुजारा जाए। ये उस दिन की फोटो है और हमने ये फोटो ली थी, तो हमने कहा क्यों ना आज के वीडियो में इस फोटो को भी दिखाया जाए। तो आगे बढ़ते हैं, कुछ पॉइंट्स समझते हैं what is SRG के लिए और क्या फैसिलिटीज हैं हमारे पास एसआरजी में। तो सबसे पहली चीज हाइब्रिड क्लास। हाइब्रिड क्लास का मतलब क्या है? हाइब्रिड क्लास का मतलब यह है कि मैं अगर क्लास ले रहा हूं बच्चों तो आप सामने भी पढ़ रहे हैं बच्चे और अपने घर पर भी पढ़ रहे हैं।
मतलब जैसे कि आप किसी और सिटी में हैं और आप बहुत ही होनहार हैं और आप चाहते हैं कि मेरा सपना है टॉप टेन में निकालना, लेकिन किसी कारण से मैं नहीं आ सकता, डोंट वरी। अब हमारा हाइब्रिड क्लास सिस्टम ऐसा है कि उस सिस्टम में हम जितना ध्यान ऑफलाइन वाले बच्चों पर दे पाते हैं उतना ही ध्यान ऑनलाइन वाले बच्चों पर दे पाते हैं। मतलब यहाँ वन ऑन वन हम बात कर सकते हैं उस प्लेटफॉर्म पर। तो बच्चों, ये प्लेटफॉर्म का फ़ायदा यही होता है कि चूंकि बहुत कम बच्चे होते हैं, हर बच्चे को उसको पर्सनल अटेंशन चाहिए होता है, तो ये प्लेटफॉर्म उस पर्सनल अटेंशन के हिसाब से बनाया गया है। तो हाइब्रिड का मतलब ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही साथ साथ चलते हैं। क्राफ्ट क्यूरेटेड स्टडी मटेरियल का मतलब क्या है? सर स्टडी मटेरियल के बारे में तो सब लोग बोलते हैं, ये क्यूरेटेड स्टडी मटेरियल का क्या मतलब है मैं बताता हूँ। होता क्या है, अभी मैं थोड़ी देर पहले एक बच्चा है, मतलब हमारे SRG Batch का, उसके साथ इंटरेक्शन कर रहा था। उसके साथ इंटरेक्शन करते समय पता चला कि उसकी पेपर की एनालिसिस करी और पता चला कि यार एंगुलर मोमेंटम के कम से कम तीन से चार पेपर के एनालिसिस के बाद ये पता चला है कि एंगुलर मोमेंटम के क्वेश्चन में बच्चा बार बार फंस जा रहा है। अब क्या करें, एक काम करते हैं, एंगुलर मोमेंटम का एक असाइनमेंट बनाते हैं और उस बच्चे को देते हैं। तो मैंने यही किया, एंगुलर मोमेंटम के ऐसे क्वेश्चंस का असाइनमेंट बनाया जिसपे बच्चा जनरली फंस रहा था। अब वो उस असाइनमेंट को जब करेगा, अभी उसको दे दिया है, वो करके आएगा, मैं वापस से एनालिसिस करूंगा, फिर से उसको देखूंगा कि आखिरकार वो कहाँ फंस रहा है। असाइनमेंट ऐसा बनाया है जिससे मुझे उसकी सारी प्रॉब्लम पता चल जाए। अब जैसे ही वो असाइनमेंट करेगा, मैंने उस असाइनमेंट में एंगुलर मोमेंटम से रिलेटेड सारी चीजें कवर की हैं, तो मुझे पता चल जाएगा ना बच्चों कि वो बच्चा कहाँ पर लैग कर रहा है। मैं एग्जैक्टली उसी पॉइंट पर हिट करूंगा और बच्चे का फायदा होगा। मतलब ये होगा तो वर्ड इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी उसके साथ मैंने फाइनली इंटरेक्शन किया नहीं है, लेकिन चूंकि पास्ट एक्सपीरियंसेस ऐसे रहे हैं कि इस तरीके से मैंने वीक टॉपिक्स, जितने भी वीक पॉइंट्स होते हैं ना बच्चों के, वो सारे के सारे इंप्रूव किए हैं। तो ये है क्यूरेटेड स्टडी मटेरियल का मतलब इंडिविजुअल हर एक बच्चे के हिसाब से कस्टमाइज होगा। आपकी डिमांड अलग होती है ना यार, एसआरजी में सेम मॉड्यूल कैसे दे सकते हैं, सेम मॉड्यूल तो बच्चा करके बैठ ही जाता है। तो आपके हिसाब से वीकली क्लास टेस्ट, ये वीकली क्लास टेस्ट से दिमाग में आता है अच्छा एक वीक में एक क्लास टेस्ट, बिल्कुल नहीं। एक वीक में आप ये मान के चलिए आपके पांच से छह क्लास टेस्ट होते हैं, मतलब दो फिजिक्स, दो मैथ्स, दो केमिस्ट्री, या फिर जरूरत पड़ने पर हमें लगा कि इस समय आप फ्री ज्यादा हैं तो हम तीन फिजिक्स, तीन मैथ्स और तीन केमिस्ट्री भी रख सकते हैं, मतलब नौ क्लास टेस्ट भी रख सकते हैं। सर ये इन क्लास टेस्ट का फायदा क्या होता है? इन क्लास टेस्ट का फायदा ये होता है बच्चों, जब क्लास टेस्ट होते हैं ना टॉपिक वाइज, जैसे फॉर एग्जाम्पल आज मैंने आपको पढ़ाया करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। अब मुझे पता है ग्रेविटेशन जो है ना अभी दो दिन पहले खत्म हुआ है और आप उसके मॉड्यूल लगा चुके हैं, आप उसके मॉड्यूल लगा चुके हैं, आपने उसकी शीट कर रखी है, आपने उसके असाइनमेंट कर रखे हैं, ईएलपी कर रखी है।
तो अब मैं ये चाहता हूं कि मैं बच्चों की परफॉर्मेंस ग्रेविटेशन पर चेक करूं, उनके घर वालों को भी पता चले बच्चे का ये पर्टिकुलर टॉपिक कैसा गया। तो मैं क्या करता हूं, उसको क्लास टेस्ट में ग्रेविटेशन भी आ रहा है और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी हो सकता है साथ में जरूरत पड़े तो वो भी दे दिया। अब उस क्लास टेस्ट की डेली रिपोर्ट आ रही है मेरे पास, बच्चों के पास भी जा रही है, उनको पता चल रहा है कि वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। तो होता क्या है कि जब आप सतत कॉन्टिन्यूअस लगातार आप अपनी गलतियों को देखते हो तो आप ज्यादा ज्यादा तेजी से इंप्रूव करते हो। अब यही सोचो आपको एक महीने बाद टेस्ट होगा, एक महीने बाद पता चलेगा कि अरे यार मैं मेरे टेस्ट में मार्क्स अच्छे नहीं आए, आपको पता भी नहीं है किस टॉपिक में खराब आए। लेकिन क्लास टेस्ट का फायदा ये होता है कि आपको पर्टिकुलर पता रहता है यार ये टॉपिक मेरा वीक है, क्योंकि इस पर्टिकुलर टॉपिक के क्लास टेस्ट में मेरे मार्क्स कम आए थे। तो ये है बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। बिलीव मी, इस क्लास टेस्ट से मैंने बच्चों को बनते हुए देखा है, बहुत अच्छी अच्छी रैंक तक आते हुए देखा है। मतलब जो पहले 500 से बाहर थे उनको मैंने अंडर 100 तक आते हुए देखा है। National benchmarking, national benchmarking मैं इसलिए कह पा रहा हूं क्योंकि मैं नेशनल एसआरजी हेड हूं। तो नेशनल एसआरजी हेड होने से मुझे बेनिफिट ये मिलता है कि नेशनली अनअकैडमी के जो 40 प्लस सेंटर्स हैं सिटीज में, उन सारे सेंटर्स तो 60 प्लस है मेरे हिसाब से, अगर मैं सिटी की बात करूं तो वो 40 प्लस है। उन सारे सिटी के जितने टॉप बच्चे हैं ना, उन सबसे आपका कंपैरिजन हो पाएगा। ये एक बहुत बढ़िया चीज होती है, आपको पता चल पाता है कि आखिरकार हिंदुस्तान में जितने बच्चे बैठे हैं उनसे मैं कहां पर हूं, कहां स्टैंड कर रहा हूं। तो वो एक बहुत ब्यूटीफुल चीज है, बहुत अच्छी चीज है जिससे आपको फायदा होता है। फाइनली आ रही है एनालिसिस। एनालिसिस ये वही पार्ट है जो इससे रिलेटेड है, हाइब्रिड क्लास, सॉरी ये जो क्यूरेटेड स्टडी मटेरियल मैंने बोला था कि इसी एनालिसिस के बाद हमें पता चलता है कि बच्चे को जो स्टडी मटेरियल देना है वो आखिरकार कैसा देना है। तो जब एनालिसिस करते हैं टाइम लगता है यार, बिलीव मी, एनालिसिस में one to one on one analysis करनी पड़ती है, पेपर लेके बैठना पड़ता है टॉपर्स के साथ, और एक एक क्वेश्चन में मतलब मुझे ऐसा लगा है कि फिजिक्स का पेपर एक घंटे का है, एनालिसिस में भी मुझे एक घंटा ही लगता है, 45 मिनट्स टू 1 आवर एग्जैक्टली पकड़ने में कि आखिरकार बच्चा कहाँ लैग कर रहा है। ये इजी काम नहीं है, मुझे पता है, लेकिन कोई बात नहीं, मेरी बैंडविड्थ जाती है, लेकिन उस बैंडविड्थ का जो यूटिलाइजेशन है, मतलब जो फायदे हैं वो इतने बड़े हैं कि मुझे वो टाइम देना पड़ता है। तो ये है एनालिसिस का फायदा। अभी आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगली आगे की चीज है हम लोग कि ये आखिर नॉर्मल बैच से क्या डिफरेंट है। नॉर्मल बैच में अगर मैं एडमिशन लेता हूं तो मैं कहा बिल्कुल डिफरेंट नहीं है भाई, it is not different from a normal batch, it is customized according to the requirements of the topper. ये डिफरेंस है।
मतलब पढ़ाया तो वैसे ही जाता है जैसा नॉर्मल बैच में है, बस इसमें कस्टमाइज्ड होता है, वन ऑन वन। आपको आपको ऐसा लगता है कि आप सब कुछ कर चुके हो और आप यहाँ पर टॉप फाइव में आ रहे हो, तो फिर हमें ध्यान देना पड़ता है आपके अकॉर्डिंगली एक्स्ट्रा मटेरियल देने में, आपकी एक्स्ट्रा एनालिसिस करने में, दैट्स इट. तो बैच तो जो नॉर्मल बैच है उससे ये पढ़ाई के हिसाब से डिफरेंट नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आता है how to join Kota SRG, क्योंकि ये क्वेश्चन भी बहुत लगातार पूछा जा रहा है कि यार कैसे ज्वाइन करें कोटा एसआरजी, क्या अभी भी मौका है मेरे पास ज्वाइन करने का? तो मैं बता देता हूं, ऑलरेडी हमारे पास इलेवेंथ का एसआरजी चल रहा है, ट्वेल्थ का एसआरजी चल रहा है, लेकिन बहुत ज्यादा डिमांड होने के कारण हम वापस से एसआरजी को ओपन करने जा रहे हैं। अभी एसआरजी की पढ़ाई जो होगी उसमें 12 तारीख से हम कोशिश करेंगे, मतलब 12 तारीख को एक टेस्ट लेने का प्रयास करेंगे, लेकिन उसका जो बैच चालू होगा वो करीब ये मान के चलिए 20 मई के अराउंड वो बैच चालू करेंगे। तो बच्चों एक वीडियो बनाऊंगा उस टेस्ट से रिलेटेड, निश्चिंत रहिए, जल्दी ही वो वीडियो आप देखेंगे। उसमें टेस्ट देने के अलावा भी कोई तरीका है क्या? बिल्कुल तरीके हैं, उन तरीकों पर जरा ध्यान से देख लेते हैं। प्रीवियस इंस्टीट्यूट क्रीडेंशियल्स, मतलब आप अगर किसी पुराने इंस्टीट्यूट में टॉपर हैं ऑलरेडी, आप वो शो कर सकते हैं, आप वो शो कर दें, आपका ऐसे ही काम चल जाएगा, आपको टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। हो सकता है केवल इंटरेक्शन या इंटरव्यू से काम चल जाए, ठीक है। इसके अलावा एसआरजी एंट्रेंस टेस्ट जो हम लेने वाले हैं 12 तारीख के अराउंड। उसके बाद interaction with HODs, interaction with HODs मतलब आपको आपको लगता है कि यार आ, मेरे क्रीडेंशियल्स थोड़े हैं, अगर आप एक बार एचओडीज से मेरा इंटरेक्शन करवा दें, मेरा इंटरव्यू दिलवा दें तो मेरा बहुत फायदा हो जाएगा। या यूं कहें कि ये दोनों चीजें साथ में होती हैं। और या फिर ये जो है ना, ये पॉइंट, ये मुझे सबसे इंपॉर्टेंट लगता है और मैं ऐसे बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद करता हूं। तो ये वाला जो है परफॉर्म इन नॉर्मल बैच, मैं सीरियसली बता रहा हूं बच्चों, आप यहां पर आइए, नॉर्मल बैच में एडमिशन लीजिए, आपको मैं हाथों हाथ पिक करूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। ये मतलब मैंने आज तक मतलब ट्वेंटी के अंदर बहुत सारी रैंक्स जो है ना, कमाल की बात यह है कि इस नॉर्मल बैच वाले बच्चों से निकाली है। तो आइए आप एडमिशन लीजिए और अच्छा परफॉर्म करिए, हम हर तरीके से आपकी मदद करेंगे, हर तरीके से एसआरजी में आने के लिए जो मदद की जरूरत है वो भी करेंगे। तो आपके पास ये तीनों चीजें नहीं पॉसिबल है, क्योंकि कई बच्चे कहते हैं सर मैं नहीं एसआरजी एंट्रेंस टेस्ट में हो, हो पाया मेरा अभी सिलेक्शन, लेकिन मुझे पता है आगे तीन से चार महीने में इतनी मेहनत करूंगा कि मैं आपके SRGBatch में आने लायक बन जाऊंगा। तो भैया एक काम करिए, आपका सिलेबस ना छूटे तो आप नॉर्मल बैच में आइए, परफॉर्म करिए, SRGBatch में एंट्रेंस पाइए। इसलिए बहुत सारे बच्चे जो टेस्ट में सिलेक्ट नहीं हो पाएंगे उनसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि नॉर्मल बैच में जल्द से जल्द एडमिशन लें ताकि उनको हम एसआरजी में स्विच कर सकें। ठीक है भाई। तो बच्चों ये थी एसआरजी के बारे में बातें, ठीक है। आपको हम अगर आपको कोई इंक्वायरी, मतलब जो हमने अभी बातें आपको बताई हैं कि किस तरीके से आ, मतलब हम बच्चों को ले रहे हैं, आपके पास आपको लगता है कि आपके प्रीवियस इंस्टीट्यूट के क्रीडेंशियल्स हैं और आप चाहते हैं आ, हमसे जुड़ना, तो एक गूगल फॉर्म हमने डिस्क्रिप्शन में लगाया हुआ है, उसको फिल करें और फटाफट हमसे कनेक्ट हों, ठीक है बच्चों। तो thank you. और अगर कोई क्वेरी है तो उसके लिए गूगल फॉर्म है, आप ज़रूर से मिलें। Thank you.